हे गाइस वेलकम बैक टो आर यूट्यूब चैनल दी इन्फो उशियन में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है शास्त्रों और पुराणों में भगवान शुव का निवास्थान कैलाश परवत बताया गया है इसी कारण से हर किसी के मन में ये सवाल जरूर आता है कि आखिर क्षीर सागर है कहाँ पर विश्नु पुराण के अनुसार हमारे प्रित्वी साथ द्वीपों में बटी हुई है ये सातों द्वीप चारों ओर से साथ समुद्रों से गिरे हुए है इस कारण से हिंदु मान्यताओं और ग्रंतों के अनुसार पगवान विश्नु और देवी लक्ष्मी क्षीर सागर में निवास करते है विश्नु पुराण में मिलने वाले उलेक के अनुसार क्षीर सागर को दूद का सागर कहा गया है क्षीर सागर को भगवान विश्णों के निवास्थान के साथ साथ उनका शयनागार भी कहा जाता है पुराणों के माने तो क्षीर सागर की एक परिक्रमा करने वाला व्यक्ति उसके एक जन्मे किये हुए पाप और कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाता है जो भी व्यक्ति इसके 10 परिक्रमा कर लेता है उसे 10,000 जन्मों के पापों से मुक्ति मिल जाती है इसे के साथ क्षीर सागर की 108 परिक्रमा करने वाला व्यक्ति जीवन और मरन के चक्र से मुक्त होकर मुक्ष प्राप्त करता है माना जाता है कि क्षीर सागर भगवान शिव की चटा से निकलने वाले गंगा के वेग से निर्मित हुआ है कहते हैं कि भगवान शिव की निवास्थान यानि की कैलाश परवत से करीब 40 किलोमेटर की दूरी पर क्षीर सागर मौजूद है इसे मान सरोवर जील की नाम से भी जाना जाता है ऐसी मान्यता है कि इस जील में एक बार डुपकी लगाने मात्र से रूदर लोक में स्थान प्राप्त होता है कैलाश परवत की यात्रा के दोरान मार्ग में ही ये सरोवर पड़ता है अर्थात प्रित्वी पर मांसरोवर जील को ही क्षीर सागर माना गया है हाला कि भगवान विश्णु बैंकुट लोक में निवास करते हैं ऐसा हर एक पुराणों में लिखित है इस कारण से ये तर्क भी लगाया जाता है कि क्षीर सागर बैंकुट लोक में ही मौजूद है लेकिन प्रित्वी लोक पर शिव के निवास्थान यानि की कैलाश परवत के माग में आने वाला पवित्रमान सरोवर जील ही क्षीर सागर के नाम से प्रसिद्ध है पुराणों में वर्णित इसके महत्व के कारण आज भी श्रद्धालू इस जील की अपने योग्यता के अनुसार परिक्रमा अवश्य करते हैं दूसरी और ये भी माना जाता है कि पद्मनाप स्वामी मंदिर के सात्वे दर्वाजे के पीछे भगवान विश्णु क्षीर सागर में शेशना की शया पर विराजित है इस कारण से ये मान्यता भी प्रचलित है कि भगवान विश्णु के पद्मनाप स्वामी मंदिर के सात्वे दर्वाजे की पीछे से क्षीर सागर शुरू होता है क्योंकि मान्सरोवर जील को भी क्षीर सागर माना जाता है इसलिए श्रदालू इसकी परिक्रमा करके और दर्शन करके ही अपने यात्रा को सफल मानते है आज के इस वीडियो में हमने पुराणों और वेदों के आधार पर ये जानकारी दी कि क्षीर सागर कहां पर है अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेर और कमेंट जरूर करें ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और नॉलेजबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दी इन्फो उशन को सब्सक्राइब करना ना बूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग